अगर आपको कहीं कार्बन कार्बन की बीच में सिंगल बॉंड दिखाई पड़ ला है तो वह एलकेन अगर आपको कहीं पर दिखाई पड़ता है तीन तरीके के फंक्शनल ग्रूप है आपके पास ध्यान सरा चेक करिए एक आपके पास कार्बॉक्सलिक कुछ बाते में आपको बदा देता हूं पहले कार्बॉक्सलिक एसिड ठीक देखिए कार्बॉक्सलिक एसिड में हम एंड में लगाएंगे क्या si oic acid क्या लगाएंगे o i si oic और लिखेंगे acid कि पहचान क्या होती है बच्चों या तो आपको ऐसा दिखी पड़ेगा toice oe बनाता है कार्वन ने दो बॉंड औक्सिजन से बनाए एक इधर से बनाए औक्सिजन से और एक कहीं से बन जाएगा उसको आप छोड़ो बस आप यह देखो ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई पड़ जागा तो इसको हम COOH दो अक्सिजन है 1,2 एक कार्वन और एक हड्रिजन COOH यह था कार्वक्सलिक असिड इसके लिए आप एंड में क्या लगाओगे COOH एक एसेट लगाओगे क्या लगाओगे OICO 1 एक एसेट ओके सुटेंस नौ अगर इसके लावा बच्चों आपको कभी ऐसा दिख जाए ध्यान से सुन लीजे क्या अगर आपको कभी ऐसा दिख जाए देखिए C double bond O और इधर भी कोई कार्वन अगर लगा हो और इधर भी कोई कार्वन लगा हो दिहान से सुनिएगा C double bond O इधर भी कार्वन हो इधर भी कार्वन हो अगर दोनों तरफ इसके कार्वन है ठीक तो यह चला जाएगा कहां ketone में अब बहुत टेक्निकली में नहीं बता रहा हूँ अगर कोई टीचर देख रहा हूँ तो बच्चो को समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ ठीक ना ketone अगर आपको कहीं पर दिख जाता है एंड में CHO ठीक क्या दिख जाता है अगर आपको कहीं पर LD height की क्या निशानी होती है LD height function group की निशानी होती है आपको CHO दिख जाएगा और यहां से single bond इसका क्या मतलब होता है इसका मतलब होता है C double bond हाँ single bond H और यह आपको ऐसा कुछ दिख जाएगा CHO अंतर धियान रखना COOS दिखाई पड़ेगा तो carboxlic acid last में लगाएंगे Oic acid CHO यानिके एक carbon एक hydrogen और एक oxygen CHO अगर दिखाई पड़ेगा या ऐसा दिखाई पड़ेगा ये भी CHO है तो हम last में लगाते है all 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 okay क्या लगाएंगे या end में हम suffix all all लगा देंगे ठीक इसके लावा और कुछ बिनाना बनता है let me check it नहीं मेरे ख्याल से इतना काफी आपके लिए चलिए अब इस सवाल को करते है बच्चो ध्यान से अच्छा एक चीज़ और अगर एक carbon है कहीं पर अगर only one carbon है ठीक है बने तो लगाएंगे हम व्यूट ठीक फाइफ कार बने तो हम लगाएंगे पी एंटी पेंट यह प्रिफिक्स हैं सब पहले लगते हैं ठीक ओकी या वर्ड रूड भी इसको बोलते हैं six carbon है तो हम लगाएंगे हेक्स ठीक seven carbon है तो हम लगाएंगे हैप्ट बस इससे जाद जरुत नहीं पड़ेगी ठीक हैट एट कार बने तो ओ सीटी आउक्ट नाइन कार बने एन नॉन और टैन कार बने डी इसी डेक यह सब आपको पता होगा जस्ट मैं आपको रिवाइस करा दिया अब आज ओ यहां पर बच्चों पार्ट वन का अंसर करते हैं ठीक पार्ट ए अब ध्यान दे सो जियंच यह पार्ट ए आपके पास total कितने कार्बन हे मेरी बात ध्यान ससुन ली ज़्येगा पहले का कार्बन काउंट करो कार्बन आपके पास one, two, three, four, five कार्बन है चक कर लिजिए बच्ड़ लिए तो फाइफ कार्बन के लिए क्डिह भर गया पेंट सुन लो ध्यान से पहले बहुत ध्यान से पहले इसका Elkene लिखो Yes Sir, 5 Carbon का Elkene लिख दो अब बताओ 5 Carbon का Elkene क्या होता है भाई, Pent प्लस Aunda ठीक तो 5 Carbon का पहले आप क्या लिखो Elkene लिखो ठीक, यानिकि Pentane लिखो पहले और प्लस आप क्या करोगे इसमें या इसमें CHO आ रहा है, या इसमें C double bond O, इधर भी carbon, इधर भी carbon, ऐसा ढूंड़ो जाके, तो बच्चो चेक करो, इसमें COH, ये वाली unit यहाँ पर देखिए, C double bond O, OH, मैं आपको ये बता चा, C double bond O, OH, और ये carbon कहीं लगा रहेगा, तो ये carbon देखो, ये वाले bond से, इधर इस carbon स समझ में आ रहा है, चेक कर लिजे, C double bond O, इधर OH है, ठीक, यहाँ से ही match कर रहा है, ठीक, ये क्यों नहीं है, क्योंकि C double bond O, उधर H है, C double bond O, इधर H नहीं है, इधर O से लगा हुआ है, तो यही आपका best यहाँ पर बैठ रहा है, ठीक है, तो कार्मोक्सलिक एसेड हो गया, O, इक एसेड लगाना है, लास्ट में, ठीक, तो यहाँ से आपको क्या गरना है, पेंटेन प्लस O, इक एसेड, अब ध्यान दें बच्चे, यहाँ से क्या होगा, आपने A, B, C, D, ग्रामर्त के रूल पढ़े होंगे, है ना, दो ववल्स एक साथ नहीं आते हैं, यहाँ इसे पेंटेनोइक एसेड, ओके सुदेंस, तो यहाँ से आपका नाम हो गया, इसका पेंटेनोइक एसेड, फरस्ट वाले का, तो फरस्ट वाले का नेमिंग मैंने कर दिया है, यहाँ पर पेंटेनोइक एसेड, ओके सुदेंस, यह आई थिंग आपको समय में आया होगा, फ ओडबी में देखा हो एँगा। तो नाम क्या पढ़ेगा इसका सिंप्ली है ये ब्यूटाइन है ये लीजे खतम ठीक तो इसका नाम बच्चो यहाँ पर लिख देता हूँ में एरो लगाके ब्यूटाइन ओके चलिए कर लीजे फटाफट वीडियो पॉस करके कर लेंगे बच्चे चलो अब देखो अब हम नेक्स करेंगे ठीक तो यहाँ पर आज़ो पार्ट C में अब बच्चो पार्ट C में अगर आप फंक्शनल ग्रूप यहाँ सरच करोगे उससे पहले देखो पार्ट C में यहां करके दिखाता अब अब प्लस अब इसमों फंक्शनल गूप सरच करो कौन सा है तो अगर इसमें आप functional group search करोगे बच्चों तो आपको क्या मिलेगा यहां से ध्यान से चेक कर लेंगे बच्चे सभी देखें क्या आपको COOH मिल रहा है नहीं देखो ना ये ये देखो क्या COO क्या दो oxygen नहीं एक ही oxygen और एक hydrogen है ठीक तो जाके देखो एक oxygen एक hydrogen है तो ये क्या हो गया LD हाइड obviously ketone तो हो नहीं सकता क्योंकि carbon double bond हो इधर भी carbon उधर भी carbon ऐसा तो है नहीं जिस carbon ने double bond O को इधर लगा दो हाँ और hydrogen को ऊपर लगा दो क्या दिक्कत और ये बॉन्ड इधर से खुला है कहीं जाके लगा होगा तो इधर को ऊपर hydrogen इधर double bond O और ये जाके इधर लगा होगा ये जाके ये वाला जो बॉन्ड आपको बताया था मैंने चलो blue color से कर देता हूं ये व हो गया ठिक तो हम क्या लिखेंगे पहले seven carbon का अलकेन लिखा है प्लस हमने क्या बताया था कि अगर मिल जाए छो आपको तो क्या लगाना है एल अल ठिक तो है तेन और प्लस लास्ट में हम इसके एंड में लगाएंगे और आपने बढ़ा हुआ है कि ई और ए सा साथ आएग कर रहा हुँ में क्या आगया है अब लास्ट वाले में आ जाईए पहले इतना नोट कर ले में अच्छे सभी फटाफट नोट कर लीचे कर लिया चलो अब देखिए students यहां से पार्ट डी में अगर आप आओगे तो पार्ट डी में आपको क्या मिल रहा है पार्ट डी में आ ही नहीं आपको CHO टाइप का मिल रहा है अरज ठीक है CHO टाइब का मिलने के लिए भॉण्ड ओंडों चीए था लेकिन सीडव सिंगल बॉंड ओ है ठीक है तो यह बेस्ट बैटरा किसमें एल्कोहल में ठीक तो एल्कोहल के लिए कैसे नेमिंग करोगे पाट D देखिए कितने कार्बन है सुडेन से यहाँ पर कितने कार्बन है वन कार्बन, टू कार्बन, थ्री कार्बन, फोर कार्बन, फाइफ कार्बन फाइफ कार्बन के लिए हम क्या लिखते हैं हम लिखते हैं फाइफ कार्बन के लिए E को हम cut कर देंगे और नाम आ जाएगा यहां से हमारे पास क्या Pentane और All Pentanol यह देखिए तो इस तरीके से इसका जो नाम हो गया आपका वो हो गया क्या Pentanol ओके students और functional groups के बारे मैंने आपको यहां पर बता दिया है ठीक है ना So I think आपको मेरी बास समझ में आई होगी बच्चो नोट कर लिचे इसको Now students ले दें Question No.32 Question No.32 में कि रहा Identify and name the functional groups Present in the following Compounds Okay students तो हमें यहां functional group Identify करनी है पहचानना है और उसके name भी किसके name Compound के name नहीं लिखने वो मैं आपको बता दूँगा Compound का name क्या होगा ठीक है आपकी knowledge के लिए लेकिन इसमें आपको बस functional group पहचानना है ठीक तो ध्यान से सुनो बच्चो functional group पहचानने के लिए मैं आपको बता देता हूँ देखे अगर आपके पास कभी क्या दिखाई पड़ेगा Carbon single bond carbon दिखाई अगर आपके पास पड़े और सुन लो हमेशा एक carbon total 4 bond मनाता है I repeat एक carbon हमेशा कितने bond मनाता है 1,2,3,4 ठीक ओके तो ध्यान दो ये carbon ऐसा है तो 1,2,3 1,2,3 तो इस carbon के भी 4 होगए इस carbon ने यहां से एक बना के रख़ा तीन किसी और से बनाएगा इस carbon ने एक bond carbon से बना के रख़ा तीन कहीं और बनाएगा बेरहल आपको ये चेक करना है carbon carbon की बीच में single bond है अगर carbon carbon की बीच में single bond है तो वो कौन सा functional group को दिखाता है alkaline को इसी तरीके से अगर carbon carbon की बीच में double bond है अब देखो दो bond है तो यहां से यह कौन से functional group को बिलॉंग करेगा यह alkyne को बिलॉंग करेगा अब सुन लो त्यान से यहां में बच्चों होता कि मैं आपको बता दूँ कि एक carbon total four bond बनाता है तो इस carbon ने दो इसके साथ बनाए है तो दो किसी और से बनाएगा किस से बनाएगा उसकी आपको tension नहीं है बस आपको carbon carbon की बीच में double bond देखना है यह carbon 2 bond बना चुका है 3-4 तो इस तरीके से alkyne को दिखाया जाता है ठीक इसके बाद बच्चो अगर कहीं पर आपने carbon carbon की बीच में triple bond देख लिया ठीक तो इसको हम बोलते है alkyne ठीक है alkyne functional group अब ध्यान दो बच्चो यहां से एक bond और बना देंगे यहां से एक bond और क्योंकि एक carbon total four bond बनाता है one bond यह carbon one two three इधर बना चुका है fourth यह रहा यह carbon one two three इधर बना चुका है fourth यह रहा ठीक नौ तो यह हो गया इसके लाबा बच्चो आपको दिखाई पड़ेगा अगर कभी ऐसा ध्यान से सुनो C double bond O है ना और single bond इधर और single bond इधर अब ध्यान दे बच्चे देखो C double bond O और single bond इधर single bond इधर ठीक है बच्चो तो इसको हम बोलते है ketone चिक क्या बोलते है इसको हम ketone और इसी में अगर आप क्या कर दो ध्यान से सुनो ketone में ही अगर आप क्या कर दो यह देखे C double bond O ketone में जब एक तरफ H लगाया तो बन गया LDH ketone में अगर इस H की जगा हम OH लगा दे तो यह बन जाता है carboxylic acid क्या बन जाता है carboxylic acid okay students so यहां से बन जाता है आपका क्या carboxylic acid ठीक और फनो अब इसी तरीके से बच्चो आपका अगर कभी ऐसा आजाए अगर आपको OH लिखा हो कहीं पर ठीक अगर आपको कहीं पर क्या लिखा हो OH लिखा हो ठीक OH single bond यह कहीं से लगा होगा actual में इसका मतलब क्या होता है मैं आपको बता दूँ O single bond बनाता है hydrogen के साथ और यह O किसी और से एक bond बनाएगा ठीक O और H के बीश का bond नहीं लिखा जाता है इसलिए हम OH लिखते हैं ठीक है यह जो होता है OH यह होता है आपका alcohol या hydroxyl इसको हम क्या बोलते हैं या तो इसको हम बोलेंगे alcohol और या तो इसको हम क्या सिंगल बॉर्ण दिख जाए ठीक है तो यह सब हैलोजन होते हैं क्लोरीन, ब्रोमीन, आइडीन ठीक हम क्लोरो, ब्रोमो, आइडो बोलते हैं तो यह कौन से ग्रूप में चले जाएंगे हो जाएंगे आपके हैलोजन इतना आपके लिए काफी इस कोशन को करने के लिए अब आईए हम इसको सॉल्फ करते हैं चलिए आजएए सबसे पहला सवाल इस सवाल में आपको क्या दिख रहा है ओएच दिख रहा है जाके दिखिए यहाँ पर दिखिए बच्चों ओएच क्या है एलकोहल या और हाइड्रोक्सिल ग्रूप ओके सुटेंस अब कोई बच्चे सोचेंगे हाँ वन बॉंड क्यों ओपन करके छोड़ना आपको ऐसे नहीं लिखना है ओएच नहीं लिखना आपको ठीक है ऐसा नहीं लिखना आपको अब कोई अजर्खनी नाइट्रोजन बनाता है हमेशा आपके कितने थ्री बॉंड ठीक है और भी आप एक्जाम्पलर के कोश्चें नहीं करोगे दीरे-दीरे हो रहाएगा क्लोरीन, ब्रोमी, नायोडीन, वन बन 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 बनाते हैं सर तो सर त्यान से सुनू यह जो o h है इसने हाईडोजन के साथ बन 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 बना रख्था है और इधर से किसी और से यह बनाएगा o और h के बीच का बन नहीं दिखाया जाता है तो इसको हम o h लिख देते हैं लेगिन यह अभी किसी से बनाएगा उधारन के तौर पे आप यहाँ पे देख लीजे OH ने यहाँ पे देखी 1 bond carbon से बना के रखा हुआ है बस मैं यही कह रहा हूँ ठीक तो Part 1 में हो गया क्या यह हो गया आपका क्या इसमें functional group कौन है OH जिसको आप alcohol या hydroxyl group बोलोगे सेकेंड वाले में देख लो बच्चों साफ साफ आपको दिखाई पड़ा है यहां से मैं functional group को ऐसा circle कर दे रहा हूँ थोड़ा सा यह functional group है OH इधर यहाँ पे देखी यह देखिए बच्चों C double bond OH कौन है यह carboxlic acid है चेक कर लीजे जाके C double bond OH कौन है तो B वाले के दो answer हो जाएगा अपच्चों वो मैं यहाँ पे कर दे रहा हूँ B वाले में C double bond OH इधर से single bond open रहेगा तो यह हो गया देखिए यह आपका हो गया carboxylic यह हो गया आपका क्या carboxylic acid ओके students यह लीजे बहुत असान है इसके बाद next वाले में आजाओ बच्चों आप देखो carbon double bond OH बनाके बैठा है इसके इधर भी एक carbon है इधर भी एक carbon है यही बात में आपको ketone में last question में भी बता चुका है इसके पहला इला question अगर आपने देखा होगा ketone में यह जो bond इधर इधर से खुले रहते हैं होता क्या है? इधर कोई alkyl लगेगा alkyl मतलब कोई carbon की chain लगेगी इधर कोई alkyl लगेगी simple शब्दों में सुनो आपको इधर भी carbon देखने को मिलेगा इधर भी carbon आपको देखने को मिलेगा ठीक? तो C double bond O और जिस carbon में double bond O लगा है इसके इधर भी carbon उधर भी carbon तो वो हो जाता है आपका ketone ठेक तो चलिए आज़े यह बच्छों यहाँ पर यहाँ से दिखे यहाँ पर आप साफ साफ देख रहे हो C double bond O है इसके इधर भी carbon है उधर भी carbon है तो यह जो है आपका यहाँ पर बच्छों यह जो आपको दिखाई पर रहा है यही कि आपका ketone है तो इस तरीके से हम लोग answer कर सकते हैं C part का C double bond O लिखेंगे जगा है नहीं यहाँ पर जगा है नहीं यहाँ पर बच्छों यहाँ पर कर लो C part जो है आपका C double bond O एक bond इदर से खोलेंगे एक इदर से हम कहना चाते हैं यह यह किसी से जाके लगेगा और यह किसी से जाके लगेगा तो इसका नाम क्या हो गया आपका ketone हो गया यह लीजे students अब ध्यान दे बच्छे लास्ट वाल आपका बच्छरा है और लास्ट वाले आप देख सकते हो कारवन कारवन की बीच में क्या है double bond है और यहाँ पर आजाईए जब आपका कारवन कारवन की बीच में double bond होता है इसको हम alkene बोलते है तो alkene को लिखने का तरीका मैंने आपको दिखा दिया है तो part D का जो answer हो जाएगा यहाँ से आपका यह दिखे यह क्या आपका C double bond C और यह 2 bond इज़र से खोलेंगे 2 bond इज़र से क्योंकि एक carbon total 4 bond बनाता है तो 1,2,3,4 इसके भी 1,2,3,4 और यह हो गया कहाँ पर alkene में आपका यहाँ पर चला गया यह हो गया अब मेरी बात ध्यान से सुनो board examination में same compounds के आपको IU pack name पूछ सकता है तो फटा-फट में आपको IU pack name भी यहाँ पर करा देता हूँ ठीके ना आपकी knowledge के लिए यहाँ भी आपको IU pack name भी पूछ सकता है चलिए, IU pack name कैसे करेंगे ध्यान से सुनिएगा बच्छो चलो, इसके IU pack name यहनि के IU PAC name अब सुनो, फर्स्ट वाले का IU PAC name क्या होगा यहाँ से OH लगा हो है, ठीक तो ध्यान सुनो, जब alcohol होता है तो हम end में OL, all लगा देंगे कितने कार्वन है, एक, दो, तीन, तीन कार्वन के लिए हम लिखते हैं, प्रोप, और प्रोप का alkane होता है, प्रोपेन, ठीक तो प्रोपेन और प्लस, OH की वज़े से हम लगाएंगे all, OH की वज़े से all लगाएंगे इसका answer आजएगा, अधिको, E और O साथ आते नहीं, E को हटा देंगे तो नाम पढ़ेगा इसका क्या, प्रोपेन औल तो फर्स्वाले का जो आयू बैकने में प्रोपेन औल है, सेकंड वाले का देखिए बच्चों सेकंड वाले में ये देखिए COOH लगाएं, COOH होता है जब भी, तो कार्वाक्सलिक एसिड है और कार्वाक्सलिक एसिड में हम जो end में लगाते हैं नाम यानि कि जो हम suffix लगाएंगे, हम oic acid लगाएंगे क्या लगाएंगे, O, I, C, oic acid तो आज़ें यहाँ पर अब ध्यान दे बच्चे, यहाँ से दिखो कार्वान कितने, 1, 2, 3, 3 कार्वान है तो 3 कार्वान के लिए क्या लिखो गया क्या मैं इसकी नेमिंग यहाँ पर कर दूँ यस सर, इसकी blue color से कर रहा हूँ देखो सबसे पहले 3 कार्वान है तीन कार्वान के लिखेंगे प्रोपेन और प्लेस कार्वाकसलिक असेड तो O, I, C, O, i, C तो नाम पढ़ेगा इसका E को हटा देंगे क्योंकि E और O साफ साफ हटा नहीं है तो नाम पढ़ेगा इसका propanoic acid तो part B इस बात का भी आपको यहां पर धियान रखना है उसके बाद बुच्चो यहां पर आजएए यह ketone है तो ketone का name कैसे करते है वो आप देख लो यह नीचे का आप copy कर लिएचे नीचे का copy कर लिएचे तो मैं आपको part c की naming नीचे करके दिखाता हूँ function group तो आपने लिख लिए थे इस question में naming आपको पूछी नहीं थी मैं जान बूच के करा रहा हूँ जिससे की कोई doubt आपको होना जाए exam में क्योंकि same compound का ही आपको IUP एक name पूछ लेगा exam में ठीक अब सुनो यहां पर देखो कितने carbon है 1 carbon 2 carbon 3 carbon 4 carbon 5 carbon ठीके students तो यहां पर 5 carbon है 5 carbon के लिए हम लिखेंगे P-R-O-P probe ओके students probe ओके और प्रोपेन लिख दो पहले ठीके प्रोपेन यह निके 5 carbon का alkane लिख दो प्रोपेन और प्लस O-N-E लगा दोगे ओन ठीके students के लिए हम end में क्या लगाते हैं कि टोन यहां कि टोन न सी डबल बांड हो इधर से carbon दर से carbon O-N-E लगाते हैं मेरी बात ध्यान सुनो वैसे तो यह वाला compound exam में नहीं आएगा ओ I am very sorry 5 carbon है 5 carbon के लिए तो हम क्या लगाते हैं प्रोब फोर के लिए व्यूट फाइफ के लिए प्रेंट टिक तो फाइफ कारवन एटम है इसलिए हम पेंटेन लिखेंगे पेंटेन और प्लस O-N-E लेकिन हम क्या गरेंगे इसमें नंबर भी डाल देंगे कौन सा नंबर जिस नंबर पर डबल बांड ओ लगा हुआ है त तो हम ओन से पहले लगा देंगे 3 3 क्या बता रहा है 3 बता रहा है कि 3 नंबर के कारवन पर क्या लगा है double bond O तो यह वाला compound नहीं आएगा प्र भी आपको बता दे रहा हूँ तो इसलिए हमने ओन से पहले क्या लग दिया 3 तो नाम पड़ेगा इसका E हटा दो यहां से क्योंकि E और O साथ साथ आते नहीं है कुछ लोग गएंगे बीच में 3 आ जा रहा है उससे मतलब नहीं है 3 बस on की ketone की position को बता रहा है कि 3 नंबर कारवन वाला ही कारवन क्या क्या ketone है ठीक यहां से नाम होगा क्या butene यह लीचे students तो यह आपका part D का naming यहां पर हो गया ठीक है तो इसके IPAC नेम भी कर लीचे नाव students लेते हैं हम question number 33 के रहा compound capital X is formed by the reaction of carboxylic acid C2H4O2 अब ध्यान दे वच्छो question को पकड़ना कैसे है ध्यान देंगे students अभी ध्यान सरह चेक करें देगे यह जो इसने बोला है कि वही a compound capital X is formed by the reaction of carboxylic acid अब कौन सा carboxylic acid है ध्यान दें जरा carboxylic acid है आपका उसका molecular formula दिया हुआ है कितना carboxylic acid का molecular formula किया है C2H4O2 अब ध्यान दो उच्छो यहां पर देखिए question किस तरीके से करेंगे carboxylic acid जो है आपका वो कौन है यहापर वो है आपका C2H4O2 अब ध्यान दो यह जो carboxylic acid में carbon कितने c के नीचे कितना लिखा है 2 यानि कि c का मतलब carbon carbon के 2 atom है यानि कि 2 atom का carboxylic acid आपको सोचना है यस सर अब ध्यान से सुसनो carboxylic acid का जो function group होता है वो क्या होता है carboxylic acid का function group का symbol होता है C double bond O single bond O H यही तो होता है na carboxylic acid पढ़ा है आपने COOH जिसको आप बोलते हो क्या बोलते हो इसी को condense कर दोगे तो COO दो oxygen है यही वापका carboxylic acid होता है ठीक आप सनो आपको कितने carbon चाहिए 2 carbon चाहिए भई 2 carbon का carboxylic acid ना तो एक carbon तो इस function group में ही आ गया बच्छा एक carbon एक carbon और लगा दो इसमें ठीक तो यहाँ पर देखो फंक्शन ग्रूप आपको पता है carboxylic acid एक carbon और चिपका दिया है यहाँ पर आपने ठीक चाहिए इसमें लगा दो ठीक अभी इसमें लगाएंगे रुख जो इधर देखो अब एक carbon total कितने bond बनाता है फोर तो यह एक इधर बना चुका है तो एक इधर बनाएगा एक इधर बनाएगा एक इधर किसके साथ hydrogen के साथ यह लीजे बच्छो एक इस तरीके से यह आपको दिखाई पढ़ ला क्या सी और थ्री हाइडो जैने के CS3 यह लो यानि के आपका acid कॉन सा है CS3 COH ठीक क्या acid आपका CS3 अब यह bond भी नहीं दिखाएंगे CS3 COOH है अब CS3 COH यही तो दो carbon का कर्वक्सिल का acid एक carbon यह carbon यह लीजे और यह रहा इसका structure करेक्ट नाम क्या हो जाएगा 2 carbon के लिए हम क्या लगाते है एथ एट एच एच एथ ठीक अगर आपको याद हो ठीक है students तो हमारा acid हमें पकल में आ चुका है बच्छो यह जो इन्हों में दिया है C2 H4O2 इसको हमने पकल लिया ठीक आप चेक भी कर सकते हो 2 carbon है 2 oxygen है 4 hydrogen चेक कर लो 2 carbon 2 oxygen और 1 2 3 4 hydrogen यहां से भी देख लो 2 carbon 4 hydrogen 2 oxygen ठीक नाम पढल गया इसका क्या एठी नोीक एसिड यह वही एथनोञी को एसका नाम है इसका दूसरा नाम है यह इसका आयू बैक नें में इसका common name क्या होता है मैं लेकदे रह про हूं है लगए को इसको बोलते हैं सब्सकर पकल अगया अब देखो, कह रहा है कि and an alcohol in the presence of few drops of S2 SO4 yes and an alcohol in the presence of few drops of अच्छा, ठीक है, यह तो इसके बारे में बता रहा है यह compound X बनता है, किसकी help से यह वाले carboxlic help से और यह वाले carboxlic acid की help से और कोई alcohol है, उस alcohol के बारे में हमें नहीं पता है alcohol in the few drops of S2 SO4 अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, बच्चों ध्यान से सुनो, ध्यान से, अगर आपके पास carboxlic acid हो, और आपके पास कोई alcohol हो, भाई यही तो कहरा ना कि इन्होंने few drops of concentrated S2SO4 लगा दिया है, concentrated of S2SO4 लगा दिया है बच्चों, ठीके, तो ध्यान से सुनिएगा, इस reaction को हम esterification बोलते हैं, यहाँ पर ester बनेगा, क्या बनेगा, ester बनता है, और इस ester की जो smell होती हो, sweet smell होती है, sweet, fruity smell, sweet, fruity smell होती है, और साथ में निकलता है water, साथ मे पहचान चुक है, alcohol पहचानना बचा हुआ है, अब alcohol पहचानने के लिए, इन्होंने हमको information दे दी हैं, यहाँ पर, okay, so, कुछ बच्चे, इस question को रट रहे होंगे, रटना नहीं है, आपको, मैं आपको समझाता हूँ, देखो, क्या रहा है कि, आगे आपको information देखे रखा है, alcohol के बारे में, क्या रहा है, the alcohol on oxidation with alkaline kemenophor, ठीक, alkaline kemenophor, followed by acidification, gives the same carboxylic acid as used in this reaction, बतलब समझो, इस reaction में, ध्यान से सुनिए बच्चो, इस reaction में, जो compound X है न, X, वो यही X है, ester है वो, क्योंकि उसने आपको बोला है न, कि carboxylic acid और alcohol को दोनों के react कराएंगे, concentrated S2SO4 में, पढ़ लो, compound capital X is formed by the reaction of carboxylic acid, and alcohol in the presence of few drops of S2SO4, तो भहिया, मैंने भी यही करा दिया, carboxylic acid ले ले या, concentrated S2SO4 के presence में, करा दिया, तो ester बन गया, water बन गया, मुझे, यह मुझे याद है, मैं NCRT से याद करके आया हूँ, ठीके न, अब सुनो, यह जो ester है, यही X है, यही क्या आपका X है, तो याद रखेगा, अगर ester आपने बना लिया, तो वही X होगा, लेकि ester बनाने क कर चुके हूँ, क्या यह, CS3, COOH है, बस अब आपको यह वाला alcohol नहीं पता है, अगर आपको यह alcohol पता चल गया, तो आपकी reaction यहाँ पर बन जाएगी, ठीक है, आप सुनो, alcohol के लिए इसना आपको hint दिया हुआ है, ठीक, क्या hint दिया हुआ है, क्या hint दिया हुआ है, क्या है, क अगर आपके पास कोई alcohol है, सुन लीजे ध्यान से बच्चों, अगर आपके पास कोई alcohol है, और इसमें आपने अगर लगा दिया क्या, alkaline, alkaline, KMNO4, alkaline potassium permagnate लगा दीजे, इसको KMNO4 का नाम क्या होता है, potassium permagnate, ठीक, alkaline potassium permagnate लगा दीजे, या, और, और इसमें आप क्या लग क्रोमेट लगा दो, K2, CR207, चीक, नाम लिख देता हूं मैं, KMNO4 का नाम क्या है, potassium permagnate, जो कि आपकी बुक में शायद लिखा हुआ है, क्या, यहाँ पे question में दिया हुआ है, क्या, KMNO4 का नाम, भई सुन लो, सुन लो ध्यान से, मैं लिखनी रहा हूं, सुन लो, KMNO4 क्य oxidizing agent होते है, oxidizing agent क्या होते है, जो की सामने वाले को oxidize करा देते है, तो सुन लो ध्यान से, alcohol जब भी oxidize होगा, alkaline potassium permagnate या acidified potassium dichromate के presence में, तो alcohol आपको oxidize होके बच्छों देगा, carboxlic acid, यह process आपको याद रखना है, carboxlic, carboxlic acid, सुन लिए ध्यान से, क्या, alcohol अगर कभी भी होग alkaline potassium permagnate, alkaline मतलब basic medium है, मतलब sodium hydroxide के presence में, alkaline का मतलब NaOH, अरे बही alkaline क्या होते है, ऐसे बेस जो पानी में soluble होते है, कौन सा होता है, बहुत सारे होते है, लेकिन हम NaOH लेंगे, ठीक, तो alkaline KMNO4 का मतलब होते है, NaOH और प्लस KMNO4, ठीक, alkaline KMNO4 का मतलब क्या होते है, इसका मतलब ही होते है, क्या, कि sodium hydroxide को लिया गया होगा किसके साथ, KMNO4 के साथ, ठीक है, कि आपकी knowledge के लिए बता रहा हूँ, इसी तरीके से acidified potassium dichromate का मतलब क्या है, acidified K2CR2O7 का मतलब होता है, acidified का मतलब S2SO4, ओके, K2CR2O7 का मतलब होता है, दोनों ही अच्छे oxidizing agent है, क्या हैं, दोनों? oxidizing agent है, तो अगर आपके exam में question आ जाए, कि दो oxidizing agent के नाम बता, organic chemistry में, तो alkaline, kemenophor, और दूसरा के आपका acidified potassium dichromate, अब मेरी बाद दन सुनो, इन दोनों में से कुछ भी present होगा, तो alcohol change हो जाएगा, किसमें आपका carboxylic acid में, सुन लो, अब माल लो, अगर मैंने alcohol में choose किया, alcohol में अगर मैंने choose किया, ethanol, दो carbon का alcohol choose किया, पता है न, C2H5OH, यह दो carbon का alcohol है, क्या आपको पता है, इसको हम ethanol बोलते हैं, इतना तो पड़के आए होगे, ठीक, दो carbon का alcohol, ethanol होता है, तो ethanol हो जाएगा, यह change, दो carbon के carboxylic acid में, यह सर, याने के, दो carbon का carboxylic acid क्या होता है, CS3COH, याने के ethanoic acid होता है, यह लिजे, ethanoic acid होता है, अगर आप इधर alcohol लेके चल लेए हो, तीन carbon का, याने के C3H7OH, क्या मैं सही हूँ, चेक कर लेता हूँ, एक बार, ठीक है, भई, structure भी बना के चेक करना पड़ेगा न, पतला लगा गलत ना हो, क्या हो कहीं, C3H7, याने के 3 carbon ह है, और 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, hydrogen है, इधर OH लगाओ, बिल्कुल सही है, ठीक, C3H7OH का ये मतलब है, ठीक है, ये मतलब है, तो अगर आपने लेके चले हो, क्या, ये वाला alcohol, 3 carbon का alcohol, अगर आप लेके चले हो, ठीक है, students, 3 carbon का alcohol का मतलब, आप propanol लेके चले हो, propanol, तो आपको पता ह क्या मिल जाएगा, आपको मिल जाएगा, तीन carbon का, 2 carbon का alcohol, तो 2 carbon का acid, 1 carbon, 2 carbon, ethnoic acid, टिक, ethnoic acid, अगर 3 carbon का alcohol लेके चले हो, तो 3 carbon का आपको क्या मिलेगा, acid मिल जाएगा, यानि कि CS3, CS2, COOH, यानि कि आपको मिल जाएगा, क्या, propanol, एक, acid, ओके students, ये देखिए, बस इतनी बात आपको ध्यान रखनी है, इतना आपके लिए काफी है, अब मेरी बात ध्यान से सनो, आपका alcohol कौन सा है, इथेनॉल है, या propanol है, बताओ, इस question में, तो जवाब है, क्योंकि इस question में, आपको क्या दिया है, इस question में दिया है, कि अगर हम इस alcohol का क्या करते है, oxidation करते है, किसके presence में, alkaline, kevenophor, अब ये बात क्यों लिखी है, followed by acidification, तो ये बात अभी मैं आपको बताऊंगा, अभी आप रुक जो attention मतलो, अभी बस आप इतना देखो, alcohol oxidation करने के साथ, alcohol का जब हम oxidation करते है, alkaline, kevenophor में, तो हमको क्या मिलता है, गिस alcohol का oxidation करने से, हमको two carbon का acid मिलेगा, ठीक, alcohol का oxidation करने से two carbon का ही acid चाहिए, यानि कि यही वाला acid आपको चाहिए, इस question में, ठीक, तो इस question में, यदि आपको यही वाला acid चाहिए, यही चाहिए, तो भाया, इसके लिए alcohol कौन सा होगा, आपके पास, ethanol, इस तरीके से मैं alcohol भी बात करता है, तो मेरा propanol use होता, लेकिन अभी मेरा ethanol use होगा, तो अब मैं alcohol पहचान चुका हूँ, ठीक है students, और reaction यहाँ पर लिखे हुए, यह आप देख लीचे, ठीक, यह reaction है, ठीक, यह वाली reaction है, यहाँ पर लिख सकते है अपनी copy में, इस तरीके से arrow लगा के, उपर क्या acidification, ठीक, अब बहुत लिएर, तो मैं भी निया, एसी बात क्यों लिखता है, इस लिए, ज्यान से जनो, अगर यह डाल दिया है इनोंने, ठीक, यह बन गया, अगर थोला बहुत alcohol पीछे से बचा होगा, तो उसमें यह लोग क्या करेंगे, acidified potation dichromade भी डाल देंगे, यह भी यहाँ क्या मिल रहा है, यहाँ पे, इतनो इक acid मिल रहा है, यहने कि 2 carbon का acid यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, बहुत बड़ी बात है, आप वापस पीछे आ जाईए, चलो, तो अब आप alcohol को पहचान चुके हो, ठीक, आ रहा, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे, कि यह वाली reaction मै of carboxlic acid, तो मैंने आपको बताई दिया कि वो carboxlic acid कौन सा है आपका, yes, carboxlic acid कौन सा आपका, ethnoic acid, ठीक, यह देखिए, इसका नाम क्या है, इसका नाम है ethnoic acid, या acetic acid, ठीक, यह ओगे आपका part एक answer, ठीक है, और structure, यह रहा है, इसका structure, ठीक, चलो, यह रहा है, इसका, इसका, नाम है इसका क्या, sorry, ethnoic acid, या, इसको हम क्या बोलते है, एसट्क, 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 एक्जाम में कौन सा नाम लिखेंगे, आईउ, पैक, नेम लिखोगे, यह वाला, एत्थनईक acid, यह वाला लिखोगे, इसको bracket में लिख सकते हूँ, ठीक, और यह रहा है, इसका structure, ठीक, इसुदिंस, ये इसका structure, एस structure भी, ठीक, पार पार बी, C2 H5 OH structure कैसे बनाओगे 2 carbon मनाओगे single bond लगाओगे यहाँ पर OH लगाओगे alcohol है तो function group OH आएगा 1 carbon total 4 बनाता है यह carbon 2 बना चुका है यह रहा 3 यह रहा 4 यह carbon 1 बना चुका है 2, 3, 4 और सब जगा हम hydrogen लगा देंगे यह लीजे यह लीजे इसको हम ethyl alcohol भी बोलते हैं इसका जो common name हो क्या ethyl alcohol ठीक तो यह इसका आयूपेक ने में आया इथेनॉल और अपनी knowledge के लिए लिख लीजे ethyl alcohol इसका common name है ठीक तो part B का अंसर कर दिया part C में compound X के बारे में हमें बताना है तो उसके लिए आपको यह reaction करानी होगी अब आईए मैं reaction कराने जा रहा हूँ यहाँ साब को acid पकड़ना है acid हम को क्या मिलाता CS3 COOH और plus अब ध्यान देंगे बच्चो reaction कैसे करेंगे alcohol को ध्यान से सनो alcohol को आप ऐसे लिखो C2H5OH या आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो reaction में C2H5 और OH को इधर लिख दो पीछे लिख दो OH को राइट में ना लिखके पीछे लिख दो क्यों sir क्योंकि इससे reaction कराने में आपको easy होगा कैसे यह देखें यहाँ से देखें C2H5 C2H5 ओके और यहाँ पे हम OH लिख देंगे यह इस तरीके से अब करना कुछ नहीं यहाँ से जहाँ से चेक कर लीजे बच्चो आप acid में से H को निकाल दो और C2H5OH में से OH को निकाल दो बताओ OH और H बाहर निकाल जाएंगे और जो कुछ बचेगा उसको आपस में जॉइन कर देंगे चेक चलिए तो यहाँ से देखें क्या होगा और in the presence of ये रिक्षन होती है क्या in the presence of few drops of concentrated S2SO4 ठीक यह acid है और यह alcohol है तो यहाँ लिख देंगे क्या concentrated S2SO4 अपनो ध्यान से रचेक करना बच्चो यहाँ से OH गया यहाँ से H कितने hydrogen होगे एक यहाँ से गया दो hydrogen एक oxygen तो H2O बाहर हो गया H2O में दो hydrogen होते हैं और एक oxygen होता है ठीक सो यहाँ से हो गया आपके पास H2O बाहर हो गया और बचा क्या यहाँ पर जो बचा उसको जोड़ दो यहाँ से बचा CS3 COO CS3 COO ध्यान दे बच्चे CS3 COO इधर से बचा और इधर से बचा C2H5 ये लो एक यही आपका क्या है compound X है यही क्या है आपका compound X है अब इसका भी structure भी हमें बना के उनको दिखाना है उसने बोला ना आपसे question में कि give the name and structure of the following कारवाक्सरी का structure यह रहा नाम कर दिया अलकोहल का structure यह रहा नेमिंग कर दिया अब C में जो compound X है यह रहा आपका compound X जिसको हम ester बोलते हैं यह ester है ester भी different type क्यों होते है इस ester का नाम क्या है ध्यान सुनो कैसे ना naming इसका कैसे करते है सुनो बच्चो ध्यान से देखिए इसका naming हम दो तरीके से करते है number one देखो यहां से यह जो unit है आपकी कौन सी CH3COO ठीक है देखीगा ज़रा यह जो unit है कौन सी CH3COO ज़र से बन रही है इसके दो नाम होते है कुछ लोग को एलकाईल ही नहीं बता होगा सुनो देखो जैसे यह होता था आपका मीथेन CH4 याद है तो इसमें से अगर एक हाइडोजन हटा दोगे तो क्या बनेगा CS3 ठीक इसको बोलते हैं क्या मिथाईल आज के बाद बस आप डिरेक्ट याद रखना कहीं पर भी अगर CS3 लिखा हो तो बोलेंगे मिथाईल और अगर कहीं पर यह देखिए दो कारवन है और पांच छे हाइडोजन है तो यह इथेन होता है इसमें से एक हाइडोजन हटा दोगे तो बन जाएगा इसमें से एक हाइडोजन हटा दो यहाँ से तो क्या बन जाएगा येलो इसी को हम क्या बोलते हैं इसको कंडेंस करके लिखोगे कितने कारवन है दो दो कारवन और 5 हाइडोजन है 1,2,3,4,5 C2H5 तो यही c2H5 तो यही और single bond open है है यहाँ से ठिक तो यही होता आपका क्या? मिथाईल इथाईल के राम से जानते हैं अब आज हो यहाँ पर बस यही बात है तो यहाँ से देखो यह c2H5 क्या हो गया? इथाईल है न हमझाड़े न याँ देखो यह C2H5 के लिए शब्द हमने यूज किया क्या इत्थाइल ठीक और CST-COO को चाहो ताप एथेनोइट लिख दो चाहो ताप एसिटेट अगर आपने एथेनोइट लिखा तो नाम पड़ेगा इत्थाइल एथेनोइट ठीक और और अगर आपने ऐसे कर दिया इत्थाइल और यह CST-COO इसके लिखा क्या एसिटेट तो नाम पड़ेगा इत्थाइल एसिटेट ओके सुटेंस आइथेनोइट या इत्थाइल एसिटेट दोनों ही इसके नाम है आयू पैक नेम इसका कौन सा है तो जवाब है आयू पैक नेम है इसका उपर वाला जो वाइट कलर से लिखा यह वाला लिखोगी एक्जाम में ठीक इत्थाइल एसिटेट भी लिख दोगे तो कोई marks नहीं काट लेगा बट फिर भी ठीक इसको मैं ब्रैकेट में कर दे रहा हूँ यह इसका common name है इत्थाइल एसिटेट ठीक है सुटेंस ओके तो यह हो गया लेकिन अभी आप ध्यान रखना यह जो box मैंने इस तरीके से बनाय हुआ है यह box आपको exam में बनाने की जरुवत नहीं है ठीक है यह मैंने आपके simplification के लिए बनाया हुआ है ताकि आपको समझना है reaction कैसे हो रही अभी कहानी खतम नहीं हुए अब उसने बोला था यह long answer type question है examination के लिए सुनो अभी उसने बोला था इसका structure भी लिखना है किसका compound compound X का compound X है कौन यह है यही X है आपका यही आपका क्या है X है लिख दिया रहा हूं में bracket में यही X है कौन CSTCO C2H5 ethyl ethnoid या ethyl acetate यही आपका X है और इसी की smell कैसी आती है sweet fruity smell आती है ठीक अब इसका structure भी बनाना है तो part C में हमने इसका नाम तो लिख दिया X का नाम और इस इसका structure तो इसका structure बनाने के लिए आपको new page पे चलना होगा इस reaction को पहले copy कर लीजे copy कर लीजे students आप देखिए अब मैं आपको दिखाता हूँ आप मेरे साथ new page पे चलिए यहाँ पे देखिए हमने acid कौन सा choose किया था यहाँ पर CS3 COOH और प्लस alcohol क्या था आपका C2H5 इधर था OH ठीक फिर मैंने क्या किया था यहाँ से आप ध्यान से चेक करेंगे बच्छो यहाँ से हा रहा था acid में से और alcohol में से OH इस OH को हटा के बाहर आपने water लिख दिया था यहाँ पर अगर आपको यादो so H और OH के health से पानी बाहर निकल गया जो बचा उसका हम जोड़ देंगे यहाँ से क्या बचा यहाँ से बचा CS3 COO और यहाँ से क्या बचा OH तो चला गया तो C2H5 यह लो अब इसी का आपको क्या करना है structure बनाना है कैसे बनाएंगे ध्यान से चेक करो देखो करना कुछ है नहीं पहले इसका structure बनाओ CS3 COH का structure कैसे होगा C double bond O single bond OH इधर से आएगा C और यहाँ hydrogen यहाँ hydrogen यहाँ hydrogen ठीक और यहाँ से पकड़ो alcohol का structure कैसे होगा 2 carbon है 5 hydrogen है 1 2 3 4 5 और इधर लगा हुआ है OH यह लो इधर लगा दिया हमने OH C2H5 OH ठीक बीच में लगा था प्लस ठीक है students अब करना यहाँ पर भी कुछ नहीं है यहाँ पर भी वही काम करना है आपको यहाँ से H निकाल दो और यहाँ से OH निकाल दो यहाँ से OH यहाँ से H जो बचा उसको आप जोड़ दो बस ठीक है तो यहाँ से क्या बचा देख लो जरा इधर से क्या बचा लो इधर से यह बचा और उधर से क्या बचा यह बचा लो लाओ ऐसे लाके इसको जोड़ दो समझे ना इधर से ये वाला टुकड़ा इधर से ये टुकड़ा लाके ऐसे जोड़ दो लो कर लिया यही जो है यही क्या है CST-COO T2H5 है यह रहा आपका इस्ट्रक्चर यही क्या है आपका यही आपका CS3 COO देखो यह CS3 है फिर COO दो अख इतन है और यह C2H5 C2 देखो तो कारबन है पांच हाइटोजन है C2H5 है बस ठीक CS3 COC2H5 ठीक तो यह क्या है X का स्ट्रक्चर फॉर्मला है X कौन था इसका नाम पीछे लिखा हुआ है अब आप देख लेना इसका नाम क्या है आपका इथाईल एथैनोएट या इसे टे10 लिख द्याहरो में लिखना गे लगétais नाम पीछ थे यह उताईल पूरा होगोगा temps dividण या इसका नाम इनाम क्या है इसका अब आपको मेरी बात बच्छों यहां समझ में आई होगी यहちゃू आ Ctrl complete हो चुका है कर लीचे